कोरोना के लगतार बरते मामलों को देखते हुए राजय सरकार द्वारा शुरू किये गए नो मास्क नो एंटी अभ्यान के तहथ गुरू वार को अलवर में कंपनी बाके समीक पुराने सूचना केंदर में एक जंड जागरती रैली का अयुजन किया गया इस रैली में स्काउट वे गाइड के अलवा महिला एवंबाल विकास विभाग की कारे करता वे आशा सयोगिनियों ने हिस्सा लिया इस रैली का शुबारम शम राजय मंतरी टीकारम जूली वे नगर कुसे सभापती बीना कुपता ने किया इस अवसर पर जूली ने कहा कि दे तो कुरोना के मामले में कुछ कमी आजाती है और लोग लापरवा हो जाते हैं इस लापरवा ही के चलते कुरोना के मामले लगातार पर रहे हैं जूली ने कहा कि जब तक वैक्सिन नहीं आती तब तक यह जरूरी है कि लोग अपना बचाओ खुद करें और मास्क पहने आज के समय में अक्सर देखा जा रहा है कि लोग कोरोना महामारी से डन नहीं रहे और लोग लापरवाही ज्यादा बरत रहे हैं उनुने कहा कि अभी करोना महामारी खत्म नहीं हुई इसके लिए लोगों को मास्क अपनी दिन जर्या में लाना चाहिए और जब भी बाहर निकले तो मास्क लगा कर निकले जिससे वह अपना और दूसरों का बचाओ कर सके देखी मैं कहना चाहूंगा कोरोना लगातार बढ़ता जा रहा है देश के अंदर भी पूरे विस्टू के अंदर भी आप देख रहोंगे कि कही जगह पर इसकी दूसरी वेव आ गई है और पहले से लगबग दुगने धाई गुना पैसेंट लगातार वहां पर बढ़ रहे ह इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि यहां भी जो देखनी में जो प्रेंट जो नजर आ रहा हूं यही है अधी लोंत्री में होता है जब शक्ति होती है तब कोरोना के जो आंकड़े हैं वो पाम हो जाते हैं और जैसे ही वो लोग को यह लगता है कि अब कोरोना के पैसेंट कमा तो फिर हम लापरवाई शुरू करने लग जाते हैं तो फिर वापिस सांक्रें बढ़ने लग जाते हैं इसलिए मैं यही कहना चाहूंगा कि जब तक इसकी वैक्सित नहीं बने तब तक हमें बहुत जहां दखने की जरूत है एतियाद रखने की जरूत है हम मास्क लगाए बिना कहीं भी नहीं जाएं बेड़ी के अंदर नहीं जाएं और अनावे सक बाहर निकलने सम्बचें